दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपके BSc third year fifth semester botany के यूनिट सिक्स बायोमॉलिक्यूल से जुड़े हुए टॉपिक पॉलीसैकेराइड, इससे जुड़े हुए जो इसके एग्जाम्पल है Cellulose, Hemicellulose, पेक्टिन, Chitin और इनुलिन, इन सभी पॉलीसैकेराइड के बारे में जानेंगे और साथ ही साथ इनके स्ट्रक्चर के बारे में जानेंगे। तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि इस टॉपिक से आपके एग्जाम में लॉन्ग क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा और पूरा देखिएगा। तो आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो यदि हम बात करें Cellulose की, Cellulose is the most abundant carbohydrate in the nature. तो हमारे प्रकृति में सबसे अधिक अगर कोई कार्बोहाइड्रेट्स पाया जाता है तो वो है Cellulose. और आपको बता दें कि हमारे पृथ्वी पर अगर सबसे अधिक कोई ऑर्गेनिक कंपाउंड पाया जाता है तो वो है Cellulose. तो फर्स्ट नंबर पर Cellulose है, सेकंड नंबर पर क्या है आप हमें कमेंट करके बताएंगे। अगर आपका आंसर सही होता है तो मैं कमेंट बॉक्स में आपके कमेंट को टैग करूंगा और नहीं पता है तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, इसका आंसर मैं आपको कमेंट करके बता दूंगा। इसके अलावा जो Cellulose है यह प्लांट सेल का सबसे इम्पॉर्टेंट कंस्टिट्यूएंट है, यानी कि पौधों की जो सेल वॉल होती है वो Cellulose की ही बनी होती है। It is absent in animal. Cellulose जो है एनिमल सेल में एब्सेंट होता है। और Cellulose की अगर स्ट्रक्चर की बात करें तो ये अनब्रांच एक लीनियर पॉलीमर है जिसके अंदर बीटा डी ग्लूकोज पाया जाता है और जो बीटा डी ग्लूकोज होते हैं आपस में बीटा वन फोर ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड द्वारा जुड़े होते हैं। तो इनके केमिकल कंपोजिशन को आगे हम वीडियो में डिटेल से समझेंगे। यहाँ पर आपको क्या लिखना है Cellulose में वो चीज़ें मैं आपको नोट्स के रूप में प्रोवाइड करा देता हूँ। इसके बाद अगर हम बात करें इसके सॉल्युबिलिटी की तो ये वाटर इनसॉल्युबल है और major component of dietary fibre, जो हम लोग फाइबर के रूप में भोजन लेते हैं उसका ये सबसे मेजर कंपोनेंट है। अगर हम बात करें मानव की, human lack enzyme that hydrolyse beta one four glycosidic bond hence can not be digest Cellulose. तो मानव जो है ये जो बीटा वन फोर ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड है जो कि Cellulose में पाया जाता है उसको डाइजेस्ट करने के लिए कोई एंजाइम नहीं पाया जाता है, इसलिए हम Cellulose को डाइजेस्ट नहीं कर सकते। आइए नेक्स्ट हम Cellulose के स्ट्रक्चर को देखते हैं। तो यहाँ पर आप Cellulose के स्ट्रक्चर को देख सकते हैं। ये प्लांट सेल वॉल का मेजर कंपोनेंट है, ठीक। और आप यहाँ पर इसके जो स्ट्रक्चर है आप देख सकते हैं, यहाँ पर दिखाई दे रहा है, केमिकल कंपोजिशन दिखाई दे रहा है। अगर आप डिटेल से इसके स्ट्रक्चर को देखें तो यहाँ पर आप देखेंगे कि इसका मेजर जो कंपोनेंट है यानी कि जो Cellulose होता है वह बीटा डी ग्लूकोज से मिलकर बना है। तो यहाँ पर एक बीटा डी ग्लूकोज दिखेगा, ये एक बीटा डी ग्लूकोज है। अब यदि इनके बीच बॉन्डिंग को देखेंगे तो इनके बीच जो बॉन्डिंग पाई जाती है वो पाई जाती है beta one four glycosidic bond, यानी कि एक ग्लूकोज का पहला कार्बन और दूसरे ग्लूकोज का चौथा कार्बन आपस में एक दूसरे से ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड द्वारा जुड़ते हैं और बनता है beta one four glycosidic bond. आप में से बहुत लोगों को बीटा या फिर अल्फा ये वर्ड क्यों यूज़ किया जाता है नहीं पता होगा। अगर आपको नहीं पता है तो आप कमेंट करके बताइएगा। मैं अगले वीडियो में आपको अल्फ़ा और बीटा क्यों लिखा जाता है इसके बारे में बताऊंगा। आप प्लीज़ ज़रूर कमेंट करिएगा। अगर आपके कमेंट बहुत ज़्यादा होते हैं तो मैं पूरी कोशिश करूंगा कि इस टॉपिक पर एक अलग से वीडियो बनाऊं। तो इस तरह से हज़ारों लाखों बीटा डी ग्लूकोज आपस में beta one four glycosidic bond द्वारा जुड़कर Cellulose का फॉर्मेशन करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं Hemicellulose की। Hemicellulose is a polysaccharide composed of variety of sugar including xylose, arabinose, mannose. तो Cellulose की भांति एक और पॉलीसैकेराइड है जिसे हम बोलते हैं Hemicellulose. और Hemicellulose जो है कई तरह के शुगर से मिला होता है, जैसे कि जाइलोज, एर्बिनोज, मैनोज। और आपको बता दें कि Hemicellulose में जो प्राइमरीली, अ, शुगर है वो होता है जाइलोज और एर्बिनोज। तो जाइलोज को हम जाइलोग्लूकेंस और एर्बिनोज को हम एर्बिनोग्लूकेंस भी कहते हैं। Hemicellulose molecules are often branch. तो Hemicellulose जो मॉलिक्यूल होते हैं ये ब्रांच होते हैं, जबकि अभी हमने Cellulose देखा वो अनब्रांच था। तो मेजर डिफरेंस एक ये है। इसके अलावा Hemicellulose molecules are very hydrophilic, यानी कि ये ज़्यादातर वाटर सॉल्युबल होते हैं और जब इनका हाइड्रेशन किया जाता है तो ये फॉर्मेशन करते हैं जेल लाइक स्ट्रक्चर का। तो आइए नेक्स्ट हम देखते हैं कि Hemicellulose का स्ट्रक्चर कैसा होता है। तो Hemicellulose में आप देखेंगे तो आपको इस तरह के वैरायटी ऑफ शुगर देखने को मिलेंगे, जैसे glucose, galactose, mannose, xylose, arabinose. लेकिन मुख्य रूप से Hemicellulose में आपको जाइलोज और एर्बिनोज ही देखने को मिलता है। इस तरह से जो जाइलोज है यह beta one four glycosidic bond द्वारा मैनोज से जुड़ा होता है, वहीं mannose beta one four glycosidic bond द्वारा ग्लूकोज से जुड़ा होता है, वहीं ग्लूकोज जो है वह गैलेक्टोज से alpha one three glycosidic bond द्वारा जुड़ता है। तो इस तरह से कुछ बॉन्डिंग दिखाई देती है Hemicellulose में। तो Cellulose की भांति अगर देखा जाए Hemicellulose भी प्लांट सेल वॉल का एक तरह से छोटा सा पार्ट है। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं कि Cellulose और Hemicellulose में मेजर डिफरेंस क्या है। तो चलते हैं पहले डिफरेंस की ओर। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जो Cellulose होता है वह ढेर सारे बीटा ग्लूकोज मॉलिक्यूल के जुड़ने से बनता है। वहीं अगर हम बात करें Hemicellulose की, तो Hemicellulose में आपको वैरायटी ऑफ ग्लूकोज देखने को मिलते हैं, जैसे जाइलोज, गैलेक्टोज, मैनोज, रेमनोज, एर्बिनोज, ठीक है। तो इन सभी कंपोनेंट से मिलकर बनता है Hemicellulose. तो Cellulose केवल एक ही कंपोनेंट से बना है, जबकि Hemicellulose ढेर सारे कंपोनेंट यानी कि ढेर सारे शुगर मॉलिक्यूल से मिलकर बना है।
Cellulose जो होते हैं लॉन्ग पॉलीमर है, यानी कि ये बहुत बड़े बहुलक होते हैं, जबकि जो हेमी सेलुलोज है ये बहुत बड़ा पॉलीमर नहीं होता। इसके जो पॉलीमर होते हैं वो अगर Cellulose की तुलना में देखें तो शॉर्ट होते हैं। ये भी पॉलीसैकेराइड है बट इनके जो मॉलिक्यूल होते हैं वो बड़े नहीं होते। Cellulose is a straight chain polymer, जो Cellulose है यह एक लीनियर स्ट्रक्चर है, जबकि Hemicellulose में आपको क्रॉस लिंकेज देखने को मिलते हैं, यानी कि इसमें आपको साइड ब्रांचेस देखने को मिल जाते हैं, जबकि Cellulose में आपको साइड ब्रांचेस नहीं देखने को मिलते हैं, यह केवल आपको स्ट्रेट चेन दिखाई देता है। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं अगले पॉलीसैकेराइड की, जो कि है पेक्टिन। तो पेक्टिन जो है आपको पके हुए अमरूद, सेब, इन सभी फलों में देखने को मिलता है और ये एक तरह से अल्फ़ा डी ग्लैक्टुरोनिक एसिड के आपस में अल्फ़ा वन फोर ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड द्वारा जुड़ने से बनता है। तो पेक्टिन का जो मेजर कंपोनेंट है वो है अल्फ़ा डी ग्लैक्टुरोनिक एसिड। तो यदि आप इनका केमिकल कंपोजिशन देखेंगे, यानी कि अगर इनके आप स्ट्रक्चर को डिटेल में देखें तो कुछ इस कुछ इस तरह के स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें जो मेजर मोनोमर है वो है अल्फ़ा डी ग्लैक्टुरोनिक एसिड, जो कि आपस में अल्फ़ा वन फोर ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड द्वारा जुड़े हुए हैं। इसके बाद अगला जो पॉलीसेकेराइड है जो कि आपके सिलेबस में मेंशन है वो है Chitin. तो Chitin जो है एक मेजर कंपोनेंट है आर्थ्रोपोड्स के आउटर स्केलेटन का, या फिर कह सकते हैं एक्सोस्केलेटन का। इसके अलावा ये आपको कुछ फंगस में भी देखने को मिलता है। तो Chitin की बात करें तो ये एक प्रकार का लीनियर पॉलीमर है जो कि एन एसिटिल डी ग्लूकोसामीन से मिलकर बना है, जो कि आपस में beta one four glycosidic bond द्वारा जुड़े हुए हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मोनोमर है एन एसिटिल डी ग्लूकोसामीन, जो कि आपस में beta one four glucosidic bond या फिर कह सकते हैं beta one four glycosidic bond द्वारा जुड़ते हैं, और इस तरह से Chitin पॉलीमर का फॉर्मेशन होता है। इसके अलावा अगला जो पॉलीसेकेराइड है वो है इन्यूलिन। तो एक वर्ड है इन्यूलिन जो कि एक पॉलीसेकेराइड है, दूसरा वर्ड है इंसुलिन जो कि एक पॉलीपेप्टाइड हार्मोन्स है। तो इंसुलिन जो है हमारे बॉडी में जो शुगर है उसको कम करता है, यानी कि शुगर लेवल को घटाता है, और ये जितने भी शुगर मॉलिक्यूल हैं उनको ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करता है। तो इन्यूलिन और इंसुलिन में डिफरेंस है। इन्यूलिन जो है एक पॉलीसेकेराइड है जो कि फ्रक्टोज के मॉलिक्यूल के मिलने से बनता है, यानी कि ढेर सारे फ्रक्टोज के मॉलिक्यूल आपस में मिलकर बनाते हैं इन्यूलिन। इसलिए अगर देखा जाए तो इन्यूलिन एक प्रकार का होमोपॉलीसेकेराइड है। तो ये जो फ्रक्टोज होते हैं ये आपस में बीटा टू वन लिंकेज या फिर कह सकते हैं beta two one glycosidic bond द्वारा जुड़ते हैं।
और इन्यूलिन आपको प्रायः जैसे कि डहेलिया का रूट है, ओनियन, गार्लिक, डेंडिलियंस, इन सभी में देखने को मिलता है। It is also belongs to a class of fibre, यानी कि इसे फाइबर की कैटेगरी में रखा गया है और ये वाटर सॉल्यूबल होता है। यह Cellulose की तरह नहीं होता क्योंकि Cellulose जो होता है वाटर इनसॉल्यूबल होता है, बट ये वाटर सॉल्यूबल होता है। यहाँ पर आप इन्यूलिन के केमिकल कंपोजिशन को देख सकते हैं। तो इस तरह से हमारा आज पॉलीसैकेराइड से जुड़ा हुआ ये जो टॉपिक था वो ख़त्म होता है। अगले वीडियो में हम बायोमॉलिक्यूल से जुड़ा हुआ अगला जो टॉपिक है उसको डिस्कस करेंगे। तो आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और कोई भी डाउट है आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।